सरकार ने इस समय थोड़ा सा गाइडलाइन जारी कर दिया है कि भाई आप लोग थोड़ा सा मास्क लगा के सोसल डिस्टेंसरी का पालन करिए तो हमारे जो किसान उसका आगया देखे माइक लगा दिया गया है तो हमारे टेंटों में भी किसान रुक रहे हैं यहां पर चुकी जगा जहां तक है हम लोग दो गज़ की दूरी बना-बना करके लोगों को डिस्टेंस से बैठा रहे हैं मास्क लगा के इसलिए थोड़ा सा आपको लग रहा है कि यहां कम हैं लेकि सब टेंटों में जाए दे किसान आंदोलर के दोड़नें का सदेंतर उसका चाहिसान कर बोरी कर दिए इसमें खुद क्ष्बक रहा है बीमारी के नाम पर जो हमारा किसान तरफ रहा है, मजदूर बिचारे रोड पर भटक रहे हैं, आएसे समय में 700 रुपया डाई का दाम बढ़ाना हम किसानों के लिए भारी सरकार तो देखिए, अगर सरकार पर असर नहीं पड़ता है, आज जानते हैं, इस किसान आंदोलन के बाद तो पहले बात मोदी जी की मन की बात करना बंद करती है मन की बात हुई तो एक लब्ज अगर कहीं बोलने कोई एक लाइक कर रहा है तो हजार गालिया उस पर पा रहे हैं कहीं किसी विदेश में जा रहे हैं विदेशों से समय पहले पांच साल पिछली साल लेकिन आज जब से किसान यहां बैठ गया है मोदी जी जब भी किसी देश स मुझको बुला लो जबकि बंगला देश में भारत की प्रती बहुत हिज्जत रहती है लेकिन जैसे ही बंगला देश गए जैसे मच पर पहुचे लाखों लोग जूता चपल लेकि निकल गए कि मोदी गोबैक जो तुम अपने किसानों के नहीं हो जो अपने देश के नहीं के दिली में दिली म्याव कर रहे हैं लेकिन की बात कोई सुनने वाला नहीं पूरे देश की मिचत मिटि में मिला के चले आए मूदी में अब यह तो घंका है लोग जूता चपल स्वागत कर रहे है हैं और लगा लग रहे हैं जब से किसान यहां अंदौलन बैठा को इसी द तो जब किसान आंदोलन नहीं बैठा तो उसके पहले बुलाये इसे में बुलाये चाहएं मोदी जो मेरिका में जायें अमेरिका में फिस्यक्त लाट्विक बैठा है कनाड़ा में इसराईल में बैठा है किसी में जाए और स्वागत अगर उनका हो जात मुझसे को अभी आप नहीं समझ रहे हैं क्या है आज किसान यहां पर अभी सत्रा सो खाद नहीं सो कर दिए बेज रहे हैं और समय जी कहते हैं कि किसी का घर भी जल ला तो वहां भी अपना लाब उठाओ कहीं आपदा पढ रहे हैं तो वहां भी लाभ है तो ले रहे हैं जब से सरकार बनाए है कभी लागडाउन के नाम पर कभी देश को बिद्धों सक क्रिसी बिल के नाम पर हमेशा तो इन्होंने आउसर कलाब लिया लेकिन अभी चलने वाला नहीं किसान यहां पर एक पाई-पाई का हिसाब लेनी के लिए हम बैट चुका है मजदूरों को बारा-बारा घंटे 20-20 घंटे खटाते थे बंधुआ मजदूर बनाके वहाँ पर यह पास हुआ कि 8 घंटे ड्यूटी चलनी चाहिए किसान को 8 घंटे ड्यूटी करे, 8 घंटे मरनजन करे, इसके बाद खाये पीए, सुअस्तर है और कमाये, उसका एक फिक्स रेट बनाये गया कि कम से कम इतना मजदूरी मिलना चाहिए लेकिन आज हमारे देश से मेरे भाई सुन लेजिए, यह सरकार जालिम सरकार ने पूरी छूट पूजी पतियों दे दिये कि मजदूरों को जैसे चाहो खटाओ, जितना चाहे घंटा खटाओ, बेचारे मजदूर जानते हैं, हम लोग दिल्ली में गये थे, मजदूरों को मेरे भाई क्या बता है, वो भी तो किसानों के बेटे हैं, हमारे यहां 95% खेती जो है कि 10 एकड़ से कम खेती वाले हैं, 10 एकड़, 5 एकड़, 1 विगा, 2 विगा, वो भी तो किसान है, उनके बेटे जब सोचते हैं कि हम चले कुछ, चुकि खेती पैसा मांगती है, वो बेच सारे कभी यहां के मजदूर जो आते हैं, सारों में खटने के लिए सूरज, सूरज का प्रकास लेना सरीर को जरूर, सूरज का देखी नहीं पाते हैं, सूरज को रोचनी क्या होती है, हवा क्या होती है, तो यह सब डर्द यह जो सरकार किसानों को, साथ-साथ मजदूरों को परियास कर रही है उनको वाजीम नहीं दे रहे हैं लोग डाउन लगा था था हमारे देश में पिछले साल तो मोदी सरकार्ण ने सब्सक्राइब पर प्रहार किया था श्रम कानून खतम करके वो तो कहीं सब्सक्राइब बैठ जाएगा रिकसा चलाने वाला मजदूर या एक फैक्टरी में काम करने वाला मजदूर एक इटा गारा करने वाला मजदूर अगर चार दिन वह बैट जाएगा तो उसके घर रोटी नहीं बन पाएगी इसलिए मजदूर बेचारे हम लोग बड़े-बड़े संगठन है हमारे देश में वह भी तो सड़त पर नहीं आए अब क मजदूर है हमारे साथ फिसान पिसान के साथ्साथ शिछा मित्र बचारे जिनको को सब्सक्राइlles संगठन के नीता Section अगर वो जो लड़ रहा है मजबूतिक साथ लड़ेगा उनेता रहेगा लोगों का नितृत करेगा जो नहीं रहेगा समाप तो जाएगा और यहां पर एक एक लीटर से भी धरती भीरों से खाली नहीं उसी मजदूर में से नेता निकलेंगे उनी किसानों में से नेता निकलेंगे स्रमिक नेताओं को इसलिए दबाये गया कि सरकार डंडे के बदोलत बोले कि हम केस लगा देंगे यह लगा देंगे गया गुंड़ागर्दी की गई उनके साथ कुछ नेताओं को ले जाके नजर बंद किया गया तो यह सब तो कर लिए किसानों पर भी आप देखे नहीं अठ फडान मं विए किसान खर सामिल हो गये आभ मैं जन अंडूलन बन चुका इनका इसां का क्रिसि काणून मर चुका है आप कह रहे हैं कि कुछ नहीं मिला जिस दिन किसान बैठा एक कंट्रेक्ट फार्मिंग के खेति कानून बनाया थे ने किका फान खेती नहीं करेगा उसको बड़े व्यापारियों को लीज पे दी जाएगी जैसे गाओं के पांज जी बोले थे मन की बात में कि पांसो खिसान अगर व्यापारियों को जमीन दे देगा पूजी पत्ति को दे देगा दो बड़ा कास्तकार बन जाएगा इस सब ना टक है और बोले क्या है कि हमारे किसान हमारे जो सरकार के मंत्री है बिधायक है जगाओं गाओं चौपाल लगाएगे लोगों को बताएं कि किसी कानुन में अच्छा ही क्या है जब वहाँ पर किसान उनसे सवाल पूछने लगा कि एरे भाईया कांट्रेक्ट फार्मिंग में हमारी जमीन को तुम पूजी पतियों को दे रहे हो हम अपनी जमीन को पूजी पतियों को नहीं देने देंगे जब हम लोग यहां पर आंदोलन किये तो आप जो पूजी पती था जो आप किसानों क्या मिला अब पूजी पती जो है जो बड़े बड़े पूजी पती जो हमारी जम किसान बोला ठीक आप आओ घाटन करने हम लाठी लेके बैठे हैं तुम्हारा स्वागत करने के लिए दूसरे दिन आप लोगों के आया होगा आया कि अब मुख्यमंत्री का प्रोगाम कैंसिल कर दिया जाता है तो वो जो पूजी पती थे वो बोले मैं कान पकड़ रहा हूं म किसानों के जमीर लेने नहीं जाओगा जब तुम्हारा हमारे किसानों का बहुत बड़ा मान संबान बढ़ा दिया है पूरा भारत वर से ही पूरे बिश को एक कर दिया है आज पहले जानते क्या भाई हम लोग पढ़ते थे कमिकान के घूमने ने आते थे तो जब कोई पू आपके पिता जी क्या करते है तो किसान कहने में सर्म लगती थी उसको किसान कहने में जैसे अपना सोचता है कि हम किसान की बेटे हैं लेकिन अगर आज की डेट में अगर किसी से पूछा जा रहा हूं बीटेग भी कर रहा है इंजिनियर भी है जज भी है डीम भी हो गया अगर